नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. ग्रहों के राजा सूर्य हर महीने राशि परिवर्तन करते हैं और इस समय सूर्य कर्क राशि में है। 16 अगस्त को सूर्य कर्क राशि से निकलकर स्वराशि सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। 16 अगस्त की शाम सात बजकर तिरपन मिनट पर सिंह राशि में जब सूर्य आएंगे तो यहाँ पर 16 सितंबर तक रहेंगे। सूर्य जब सिंह राशि में आएंगे तब बुध और शुक्र का साथ मिलेगा, क्योंकि इस समय सिंह राशि में बुध और शुक्र ग्रह भी विराजमान हैं। ऐसे में त्रिग्रही योग के साथ साथ शुक्रादित्य योग और बुधादित्य नामक राजयोग भी बनेगा। तो सूर्य के द्वारा इन अद्भुत राजयोगों के निर्माण से, क्योंकि सूर्य बुध की युति से बुधादित्य राजयोग बनेगा और सूर्य शुक्र मिलकर शुक्रादित्य राजयोग बनाएंगे। तो ये राजयोग आपके लाइफ में कितना प्रभाव डालेगा, आज हम यही जानेंगे विस्तार से। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। Kanya Rashi, सूर्य आपके बारहवें भाव के स्वामी हैं और इस समय सिंह राशि में यानी आपके बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। कुंडली में बारहवां भाव विदेश का, अलगाव का, अस्पताल का, विदेशी कंपनियों का जैसी चीज़ों का प्रतिनिधित्व करता है। और बारहवें भाव के स्वामी के बारहवें भाव में गोचर से कन्या वालों के लिए आपके स्वभाव में प्रतिस्पर्धा आएगी। सामान्य तौर पर सूर्य मिला जुला हुआ फल देगा, क्योंकि सूर्य रोग प्रतिरोधक क्षमता और स्वास्थ्य के कारक हैं और सूर्य का सिंह राशि में आने से थोड़ा सा आपको स्वास्थ्य की समस्याएं परेशान करेंगी। आपकी कॉन्फिडेंस, आपकी ऊर्जा लेवल थोड़ी सी कम आपको महसूस होगी, तो अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिएगा तो उत्तम। आपको स्वच्छता बनाए रखनी चाहिए, संतुलित भोजन करना चाहिए और बारहवां भाव खर्चों का, हानि का भी है। तो सूर्य का सिंह राशि में आने से खर्चे और हानि दोनों पर ध्यान रखें, सावधान रहें। सकारात्मक पक्ष की बात करें तो विदेशी भूमि के भाव यानी बारहवें भाव में है तो सूर्य सरकार, अधिकार, एमएनसी कंपनी आदि का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऐसे में कन्या वालों के लिए विदेशी जमीन, सरकार या विदेशी कंपनी में काम करने वाले लोगों के माध्यम से लाभ होने के योग हैं और कुंडली में भी दशा शुभ होनी चाहिए। हालांकि इस दौरान अगर आप घर से दूर जाना चाहते हैं, एक राज्य से दूसरे राज्य में, विदेश, तो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि बारहवें भाव में बैठे सूर्य की दृष्टि छठे भाव पर है। तो जो विद्यार्थी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए वक्त ठीक रहेगा।
लेकिन 16 अगस्त से धन की कमी थोड़ा परेशान करेगा। कर्ज लेने से बचिए, किसी को रुपये उधार मत दीजिए, नहीं तो वो फंस जाएगा, वापस पाना मुश्किल होगा और आपको भी अपनी आंखों का ख्याल रखना चाहिए। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।